Hello friends, welcome you all on my YouTube channel on environmental science. दोस्तों आज हम Environmental Science के Nuclear Fusion के टॉपिक से UGC NET June 2019 and दिसंबर 2015 में पूछे गए क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बस आपको एक बेसिक फॉर्मूला याद रखना है। अगर आप वो फॉर्मूला याद रखेंगे तो आप इजीली दो मार्क्स अपने कंफर्म कर लेंगे पेपर टू में। तो दोस्तों वीडियो को देखने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपको और आपके दोस्तों को मेरे चैनल की ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। देख लेते हैं question. In order to obtain useful fusion energy from a thermonuclear fusion reactor, if the confinement time of the DT plasma ion is 1 microsecond, the ion density must be. तो दोस्तों ये क्वेश्चन 2015 में पूछा गया था। तो इसमें हम देख लेते हैं हमें गिवन क्या है। हमें गिवन है confinement time that is 1 microsecond. दोस्तों आपको यूनिट में ध्यान देना है कि हमें क्या दिया है। 1 microsecond, microsecond means micro 1 microsecond, micro is equal to ten to power minus six second is equal to, इसे कन्वर्ट करेंगे हम सिंपल सेकंड में तो टेन टू पावर माइनस, जो हमारा फॉर्मूला है वो है Lawson Criteria फॉर्मूला। ये हमारा फॉर्मूला होता है N tau equal to ten to power fourteen second per centimetre cube. यहाँ पे एन हमारा है plasma density, plasma density refer to the number of particle per centimetre cube, और हमारा जो टाउ है वो हमारा confinement टाइम जिसकी यूनिट हमारी सेकंड में होती है। तो दोस्तों हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, टाउ गिवन है, टाउ हमें गिवन है, तो इसे हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे। तो हमें निकालना है ion density, N is equal to ten to power fourteen divide by tau. Tau हमें दिया है वन माइक्रो सेकेंड, माइक्रो सेकेंड को हमने कन्वर्ट कर दिया सिंपल सेकंड में, तो ten to power minus six हमने यहाँ पे पुट कर दिया। तो ये हमारी यूनिट ऊपर चले जाएगी टेन टू पावर सिक्स, तो टेन टू पावर ट्वेंटी हो जाएगा। अब हमें क्या बोला गया है कि हमें जो देना है मीटर क्यूब में देना है, तो आपका one centimetre cube is equal to ten to power minus six metre cube. तो दोस्तों आपके कन्वर्जन आपको ध्यान रखना है कि आपको कन्वर्ट करके देना है। अगर आपको ऑप्शन में टेन टू पावर ट्वेंटी देंगे तो आपका आंसर सही नहीं होगा, तो आप इसे कन्वर्ट करेंगे मीटर क्यूब में ten to power twenty six per metre cube इसका सही आंसर होगा। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जून 2019 में पूछा गया था, for a H two H three fusion reaction if the desired confinement time for the ionized fuel is 2 second, what must be the minimum concentration of ion per cubic meter for net gain of energy। तो आपको दोस्तों फिर से इसमें ध्यान देना है यूनिट में, इसमें हमें सेकंड दिया, लास्ट क्वेश्चन में दिया था माइक्रो सेकंड। ठीक है दोस्तों, फॉर्मूला हमारा सेम यूज होगा, Lawson Criteria फॉर्मूला जो हमारा है ड्यूटेरियम ट्रिटियम के fusion reaction में। तो हमारा जो फॉर्मूला है N tau zero ten to power fourteen second per centimetre cube. Again हम इसमें निकालना है आपका plasma density, that is ion density. तो हम इसमें same ten to power fourteen divide by tau, तो हमारा हो गया ये टाउ की हम इसमें वैल्यू देंगे टू सेकेंड, तो टू सेकेंड हम रख देंगे। हम इसमें टेन में एक टेन में से इंटू ब्रेक कर देंगे ten to ten to power thirteen में, तो टू से टेन फाइव हो गया। और इसे हमें कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर क्यूब को, आपको लास्ट क्वेश्चन बताया centi one centimetre cube is equal to ten to power minus six metre cube. तो आपको एक कन्वर्जन ध्यान देना है। तो इसे कन्वर्ट करने के लिए हमें सेंटीमीटर क्यूब कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे ten to power minus six metre cube से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये फाइव हो गया और ये सिक्स की पावर थर्टीन में ऐड हो जाएगी, thirteen plus nine nineteen, five into ten to power nineteen per metre cube. तो दोस्तों बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बस आपको बेसिक ये फॉर्मूला याद रखना है और यूनिट पे ध्यान देना है। अगर आपने इन बेसिक कॉन्सेप्ट में ध्यान दिया तो आपके दो नंबर पेपर टू में पक्के समझिए। तो धन्यवाद के लिए। आपको अगर कुछ समझ नहीं आएगा तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।